हाय एवरीवन, acne या pimples एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम है और अगर इन्हें सही टाइम पे ट्रीट ना किया जाए तो इससे स्कारिंग हो सकती है, यानी पिंपल में जो बैक्टीरिया है, जो पस है, वो आपके स्किन के प्रोटीन को डैमेज कर देगा और जब तक आपके pimples ठीक होंगे तब तक आपके चेहरे पे बहुत सारे गड्ढे या स्कार्स बन सकते हैं। इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपके pimples को सही टाइम पे ट्रीट किया जाए। अब अगर स्कारिंग हो चुकी है तो क्या करना है? देखिए, स्कारिंग अगर हो चुकी है तो वो परमानेंट स्कारिंग है, इसलिए इसको ठीक करने के लिए आप कुछ लेज़र्स करवा सकते हैं। इसमें काफ़ी सारे लेज़र्स अवेलेबल हैं। आपके किस तरह के acne scars हैं, रोलिंग स्कार, बॉक्स स्कार या आइस पिक स्कार, उसके हिसाब से आपके dermatologist आपको सही टेक्नोलॉजी रेकमेंड करेंगे। कुछ पेशेंट्स में ये ज़रूरी है कि दो तीन टेक्नोलॉजीज़ को मिला के अच्छा रिजल्ट दिया जाए। तो ऐसे में fractional CO2 laser एक बहुत अच्छी टेक्नोलॉजी है, जिसमें फ्रैक्शनल Laser होने की वजह से कोलेजन रिमॉडलिंग होती है, स्कार्स बेहतर होते हैं, शैलो होते हैं, कम विजिबल होते हैं। और इसी में अगर बहुत गहरे स्कार्स हैं तो आपके dermatologist आपको subcision भी सजेस्ट करेंगे। subcision का मतलब है कि नीडल डाल के स्किन के फाइबर्स को ब्रेक किया जाता है। जो फाइबर्स आपके स्कार को नीचे की तरफ पुल कर रहे हैं उन्हें ब्रेक किया जाएगा, उससे भी स्कार्स लिफ्ट होंगे। और इसके अलावा MNRF यानी micro needling radio frequency, erbium YAG, erbium glass, ये सब भी अलग-अलग टेक्नोलॉजीज़ हैं जिनसे आप बहुत अच्छा बेनिफिट उठा सकते हैं। अगर आइस पिक स्कार्स हैं तो आपके डॉक्टर आपको TCA cross recommend करेंगे। अब बात करते हैं हमारे आज की case study की। ये पेशेंट को बहुत सारे स्कार्स थे और स्कार्स के साथ साथ इनके बहुत ज़्यादा pimples भी थे। तो हमने सबसे पहले इनकी कुछ इन्वेस्टिगेशंस कराई देखने के लिए कि इन्हें इस एज में pimples क्यों निकल रहे हैं, क्योंकि नॉर्मली pimples 23 या 24 की एज तक ख़त्म हो जाने चाहिए। अब क्योंकि इस उम्र तक इनको pimples निकल रहे थे, काफ़ी ज़्यादा पेनफुल pimples थे और स्कैल्प में, सर के अंदर भी पस वाले दाने हो रहे थे, तो हमने इनके कुछ बेसिक टेस्ट करवाए। उसमें इनका इंसुलिन लेवल, इनका कोलेस्ट्रॉल लेवल और इनका लिवर फंक्शन भी डिरेंज्ड आया। उसके बाद हमने इनका डाइट और लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन किया, कुछ और ट्रीटमेंट्स करे जिससे इनकी हेल्दी डाइट और लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन से और साथ में हमारी क्लिनिक में क्रिस्टल ग्लेज और बेरी ब्लास्ट जैसे ट्रीटमेंट कराने से इनके चेहरे के पिंपल सारे ठीक हो गए। उसके बाद हमने इनका subcision, fractional CO2 और PRP किया। चार पांच सेशंस के बाद इनको काफ़ी अच्छा रिजल्ट्स मिले और अब हम इनका MNRF यानी माइक्रो नीडलिंग रेडियो फ्रीक्वेंसी कर रहे हैं, जिससे इनके रिजल्ट्स और बेहतर हो जाएंगे। इन टेक्नोलॉजीज़ की मदद से कोलेजन रिमॉडलिंग होती है और फाइब्रस बैंड्स ब्रेक होते हैं subcision से, और कोलेजन रिमॉडलिंग होने की वजह से स्कार्स धीरे धीरे शैलो हो जाएंगे, स्कार्स की विजिबिलिटी कम होगी, स्किन का टेक्सचर, टोन और क्वालिटी इंप्रूव होगी। अगर आप किसी को जानते हैं जिन्हें pimples हैं या acne scars हैं तो उनसे ये video शेयर करें। अगर आपको video इन्फॉर्मेटिव लगी तो लाइक कीजिए, फ्रेंड्स और फैमिली में इसे शेयर कीजिए। स्किन और हेयर के ऐसे और इन्फॉर्मेटिव कंटेंट के लिए आप हमें यूट्यूब और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। हमारा यूट्यूब और इंस्टाग्राम हैंडल है Dadu Medical Centre और DMC ट्राइकोलॉजी। अगर आपको स्किन या हेयर से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चंस हैं तो उन्हें कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए। Thanks for watching.